आज हम बनाने जा रहे हैं ये बहुती टेस्टी आलू चीज सैंडविच इसके लिए हम बहुत टेस्टी सा एक आलू मसाला तयार करेंगे और ये स्टफ्ट वेजिटिबल सैंडविच बनाएंगे आलू सैंडविच तो आपने बहुत बार बनाया होगा लेकिन एक बार बनाके देखें ये बहुती स्पेशल सैंडविच जो लगता है एक तम कैफे स्टाइल स्वागते आपका स्वाध्या रसोई में सैंडविच की चटनी बनाने के लिए यहाँ पे हरा धन्या डालेंगे एक मुठी पर अच्छी तरह धोकर अब इसमें दो हरी मिर्च मिला देंगे अद्रक को मैंने चील कर इस तरह स्लाइस किया हुआ है वो भी डाल देते हैं बुनी हुई चने की दाल मिलाएंगे इसमें एक टेबल स्पून नमक यहाँ पे मैं काला नमक यूज़ कर रही हूँ आदी चमच डाल देते हैं अब इसमें थोड़ा पानी डालेंगे जितना हमें चटनी पीसने के लिए चाहिए और नीबू का रज भी मिला देते हैं नीबू के रज की जगे आप यहाँ पे आदी चमच अमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं मिक्स्चर को हम ब्लेंड कर लेंगे और इसका स्मूध पेस बना लेंगे तो ये बन गई हमारी चटपटी सी सैंडविच चटनी इसे अब अलग रग देते हैं और आलू का मसाला बना लेते हैं आलू का मसाला बनाने के लिए मैं यहाँ देसी घी यूज़ कर रही हूँ दो चमच देसी घी डालें इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है सैंडविच में करम होने पर हम इसमें डालेंगे राई राई के साथ हम एक चीज़ और एड करेंगे वो है सौफ साबुत सौफ यहाँ पे मिलाएंगे राई और सौफ का जो कॉंबिनेशन आता है बहुत ही डिफरिन फ्लेवर देता है इसे अब थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे बढ़िया सी इसमें से खुश्पू आने लग गई है अब हम इसमें हरी में शायट कर देंगे और एक चमच डालेंगे जिंजर गालिक पेस्ट अदरकुले सुनकार पेस्ट जरूर डाले इसे भी अब हम फ्राई कर लेंगे धीमी आज पे हलके चलाते वे बून ले जब ये बुन जाए तब इसमें डाल दें बारी कटी हुई प्याज तो ये आदी कटोरी बारी कटी हुई प्याज है अब इसे भी हमें अच्छी तरह फ्राई करना है इस रेसिपी के सारे इगेडिंस की लिस्ट मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी हुई है आप वहाँ जाके भी चेक कर सकते हैं प्याज के साथ अब बारी कटी हुई शिम्रामिच भी मिला देंगे अब इसे भी हमें एक दो मिनिट तक चलाते हुए सौटे करना है यहाँ पे आप ध्यान रखें कि प्याज और शिम्रामिच जादा गले नहीं क्योंकि यह सबजियां अगर क्रंची होती हैं तब ही सैंडविच में अच्छी लगती है अब इसमें हम उबले हुए आलू मिलाएंगे तो यह है एक कप उबले हुए और मैश किये हुए आलू यह इसमें डालके अब हम इनको भी सबजियों के साथ भूनेंगे इसको बस दो से तीन मिनिट तक चलाते हुए भूने जब आपको लगे ही यह थोड़े से भून गए हैं तब इसमें हम मसाले अट करेंगे तो अब मसाले मिला देते हैं हल्दी पाउडर डालेंगे आधी चमच आधी चमच में लालमिच पाउडर डाल रही हूँ आधी चमच नमक और आधी चमची में यहां चाट मसाला मिला रही हूँ चाट मसाला में भी थोड़ा नमक होता है उसी हिसाब से डालें अब मिलाएंगे एक चुटकी चिली फ्लेक्स और थोड़ा अमचूर पाउडर पारी कटा हुआ हरा धन्या मिला देंगे लास्ट में और सभी चीजों को मिलाते हुए हलका सा एक दो मिनिट तक भूनेंगे आप यहाँ पे अमचूर पाउडर स्किप कर सकते हैं और बस केवल नीबू का रस भी आड़ कर सकते हैं अब दो ब्रेट के स्लाइस लेंगे यहाँ पे एक पे मैं लगाने वाली हूँ यहाँ मियोनीज सॉस यह एगलेस मियोनीज है तो यह यहाँ पे लगा देते हैं और दूसरे स्लाइस पे हम लगाएंगे हरे दनी की चटनी जो हमने बना के रखी हुई है चटनी और सॉस जो भी आप लगाएं बहुत अच्छी तरह लगाएं अच्छी कॉंटिटी में तो उससे टेस्टी बनता है सैंडविच पूरी एक लेर लगा देंगे इस पे यहाँ पे आप चाहें तो टमैटो सॉस भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ऐसी ही क्वेक और टेस्टी रेसिपीज हम आपके लिए लाते रहते हैं अब हम बना रहे हैं आलू चीज सैंडविच तो चीज स्लाइस लगाएंगे इस पे इसकी जगे आप प्रोसेस चीज को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं म्योनीज वाला सैंडविच इस पे लगा देंगे और ये पढ़िये से अरेंज हो गया है सैंडविच को अब हमें सेकना है आप इसे ऐसे भी सर्फ कर सकते हैं क्योंकि हमने आलू मसाला बहुत अच्छा भुना हुआ लिया है लेकिन सेकने से यह बिलकुल हो जाता है कैफे स्टाइल ग्रिल्ड सैंविच तो जैसे वेजटेबल ग्रिल्ड सैंविच आप कैफे में खाते हैं बिलकुल वो ही टेस्ट आता है इसमें एक surface पे मैंने अच्छी तरह से butter लगा दिया है और brush के मदद से grilled pan के उपर भी मैंने यहाँ butter लगा दिया है आप इसको टवे पर भी सेख सकते हैं बटर वाली side से आप इसको रख देंगे और दूसरी side पे भी हम अच्छी तरह से butter लगा देंगे तो यहां बटर अच्छे से लगाएं तब भी वो बढ़िया रोस्ट होगा एकदम दीमी आज पे इसको हम सेकेंगे ताकि यह बढ़िया सा गोल्डन रोस्ट हो जाए यह देखिए ऐसे हमें इसको पलटना है दोनों तरफ से और इसको बढ़िया सा गोल्डन रोस्ट कर लेना है तस दो मिनिट में यह टेस्टी वेज ग्रिल्ड सैंडविच हमारा तयार हो गया है आप चाहें तो इसे सिंपल तवे पर भी सेक सकते हैं तो दीमी आज पर पलटते हुए अच्छे कॉंटिटी में बटर लगाएं और ऐसे गोल्डन रोस्ट करें तवे पर भी यह बहुत बढ़िया बनेगा सिंपल आलू सैंडविच, वेजिटेबल सैंडविच यह सब तो हम रोजी बनाते रहते हैं एक बार इस कॉंबिनेशन को जरूर ट्राय करें इस सैंडविच के लिए जो हमने आलू का मसाला तयार किया था उसमें जो भी इंगेडियन्स हमने डाले हैं वो इसको बहुत ही डिफरिंट और चटपटा टेस्ट और फ्लेवर देते हैं आई होप आप इस रेसिपी को ट्राय करेंगे और पसंद भी करेंगे ऐसी ही रेसिपीज और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूलें और इस करमा गरम सैंडविच को सर्फ करें हरे दिनी की चटनी और अपनी पसंद की टमाटो सॉस के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं एक नई और मज़ितार रेसिपी के साथ तब तक देखते रहें स्वाध्यारा सोई जहां है स्वाध भी और सेहत भी